स्वागत है आप सभी का एग्ज़ाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में ज़रूरी अपडेट आप सभी को मैं देने वाला हूं। तो चलिए बात करेंगे सबसे पहले कि कुछ एक अभ्यर्थियों के द्वारा एक सवाल आया कि क्या पुरानी सभी भर्तियां कैंसिल हो जाएगी। ये सवाल इसलिए उठा क्योंकि एक प्राणी है जिनके द्वारा यह स्टेटमेंट दी गई थी कि विजिलेंस टीम के द्वारा जिस भी पोस्ट कोड में एफआईआर दर्ज किए गए हैं उन्हें तो आप भूल ही जाए, वो कैंसिल हो जाएगी। देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है, जब तक ऑफिशियली अपडेट नहीं आता आपने किसी भी बात पर विश्वास नहीं करना है। अब देखिए हर बार आपसे मैं कहता हूँ हज़ार लोगों की हज़ार बातें होती है, जब तक ऑफिशियली नोटिफिकेशन ना आए किसी भी बात पर विश्वास ना करे। जब भी ऑफिशियली नोटिफिकेशन आएगा हम आपको बता देंगे कि कौन भर्ती कैंसिल हो रही है कौन नहीं होगी। बाकी जहाँ तक बात रही भर्तियाँ कैंसिल करने का तो सवाल नहीं उठता। फॉर एग्जांपल जैसे कि इनके द्वारा कहा गया कहा गया था कि 817 पर भी एफआईआर दर्ज होगी, ये भी कैंसिल हो जाएगी, तो ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि देखिए अगर भर्ती कैंसिल करनी होती, मान लो कोई एग्ज़ाम है जो एक महीने पहले हुआ था या चार महीने पहले हुआ था, उसे आप कैंसिल कर लिए, लेकिन ये ऐसी भर्ती है 817 जिसको हुए तीन साल हुए हैं। अब देखिए अगर आप अब कैंसिल करने की बात करते हो तो यहाँ पर बहुत गलत फैसला होगा ये, क्योंकि हर बार देखिए फैसला जो लिया जाता है वो अभ्यर्थियों को देखकर लिया जाएगा। लेकिन अब यहाँ पर जिन्होंने क्वालिफाई किया है, जो अपनी मेहनत पर पहुँचे हैं, उनका तो कोई दोष नहीं है। और हर बार हालात भी ऐसे नहीं होते कि हर बार आप तैयारी कर सके। जितनी तैयारी पिछली बार थी हो सकता है इसलिए बार इस बार इतनी तैयारी वो ना कर पाए, या फिर जितना समय उन्हें पिछली बार तैयारी करने को मिला था इस बार उन्हें इतना समय ना मिले, क्योंकि ज़िंदगी हमेशा एक जैसी नहीं होती है, हालात एक जैसे नहीं होते हैं। तो बात रही इसको कैंसिल करने की, तो ये गलत फैसला रहेगा। बाकी अभी तक कोई ऑफिशियली अपडेट नहीं आया है जिसमें ये पता लग सके कि कोई भर्ती कैंसिल हो रही है। तो जब भी आपको कोई ऑफिशियली अपडेट आए तो ही आपने विश्वास करना है। बाकी 817 की जो सुनवाई है सुप्रीम कोर्ट पर वो 24 को है, तो हो सकता है कोई ऐतिहासिक फैसला या फिर कुछ बड़ा फैसला हमें देखने को मिले JOIT 817 के रिगार्डिंग, क्योंकि बहुत लंबा समय हो चुका है इस भर्ती को लेकर। अगर कोई फैसला आता है कल तो आपको हम बता देंगे, वरना आप सभी जानते हो क्या ही हो सकता है, इसमें नेक्स्ट डेट हमें मिल सकती है। बाकी अब बात करेंगे HPPSC की। अब HPPSC भी समझ से परे है। देखिए इनके द्वारा जो फैसला लिया गया है कि लोक सेवा आयोग जो भर्ती रिकॉर्ड है हमीरपुर बोर्ड का वो अब ले रहा है। अब इसे ये रिकॉर्ड लेते लेते बहुत समय हो चुका, और जो ये रिकॉर्ड ले रहा है इसकी भी अपनी शर्तें हैं। ये चुनिंदा रिकॉर्ड ही ले रहा है, ऐसी भर्तियों के रिकॉर्ड ले रहा है जिसमें बिजनेस जांच नहीं चल रही, जिसमें पेपर लीक नहीं है। अगर यही फैसला लेना था तो बहुत समय पहले भी इस फैसला को लिया जा सकता था, लेकिन नहीं, इस फैसले में भी काफ़ी विलंब हमें देखने को मिल रहा है। बात करें अब यहाँ पर एक स्केड्यूल जारी किया जाएगा जिसमें यहाँ पर पता लगेगा कि किस प्रकार से यहाँ पर जो रिकॉर्ड है वो जाएगा, किस भर्तियों का रिकॉर्ड यहाँ पर जाना है। ये सब चीज़ें जब आपको ऑफिशियली अपडेट आएगा तो हम आपको बता देंगे। लेकिन यहाँ पर HPPSC के द्वारा भी काफ़ी विलंब किया जा रहा है। बाकी बात करें अगर नई भर्तियों की जो 2000 पदों पर होगी, हर बार की तरह आपको मैं बताऊंगा वो सेम रहेगी जैसे हमीरपुर बोर्ड के द्वारा होती थी। किसी एक विभाग में 2000 पद नहीं निकलेंगे, वो बहुत से विभाग होंगे, जैसे कि मैं बता चुका हूँ JOIT के एग्ज़ाम भी हो सकते हैं, उसमें आपके प्लम्बर फिटर ये सब एग्ज़ाम भी हो सकते हैं, या फिर आपके स्टेनो के होंगे, क्लर्क के होंगे, इस प्रकार से जितने भी एग्जाम हमीरपुर बोर्ड के द्वारा करवाए जाते थे वो एग्जाम यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। बाकी जब ऑफिशियली अपडेट रहेगा उनके रिगार्डिंग तो आपको बता देंगे। फिर सिलेबस के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो आपके ऊपर आपके लिए यहाँ पर लेकर आएंगे। तो जैसे ही कोई ऑफिशियली अपडेट मिलता है हम आपको बता देंगे। तो चैनल के साथ आपने जुड़े रहना है।